बची हुई रोटियों से आप क्या बनाते हैं? आज हम बनाएंगे बची हुई रोटियों से महंगी मिठाई, जिसे देखकर आपको यकीन नहीं होगा कि हम बची हुई रोटियों का इतना अच्छा मिठाई भी बना सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, फटाफट इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है रोटी और इसे तोड़ कर डाल देना है मिक्सर जार में। तो ये हमारा रात का रोटी है जो कि बच गया था, तो इसका ही हम मिठाई बनाने वाले हैं। और रात का रोटी ही इतना बारीक पीस भी सकता है, ताज़ा रोटी कभी नहीं पीसेगा। तो आप रात का रोटी का ही सुबह में आप इस मिठाई को बनाइएगा। तो देखिए इस तरह बारीक इस रोटी को पीस लेना है और इसे हम एक बाउल में निकालेंगे। तो यहाँ कम से कम हम छः रोटी का मिठाई बनाएंगे। फिर इसमें डाल देना है गर्मा गर्म दूध। तो यहाँ पर गर्मा गर्म दूध डालिएगा ताकि हमारा रोटी जो है वो अच्छी तरह फूल जाए। तो दूध को डालकर हम इसे अच्छी तरह मिला देंगे। तो थोड़ा सा और दूध डालेंगे क्योंकि अभी थोड़ा सा कम लग रहा था, और जब हम इसे छोड़ेंगे फूलने के लिए तब भी ये दूध थोड़ा सा सोख करेगा। तो यहाँ पर देखिए हमने थोड़ा सा दूध और डाल दिया है, इसे हम अच्छी तरह मिला लेते हैं। अब इसे हम ढककर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर पूरे पंद्रह मिनट के बाद हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा रोटी जो है एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा और दो चम्मच डाल देंगे हम घी। बेकिंग सोडा हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारा मिठाई जो है वो अंदर से अच्छी तरह फूल जाए। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर डाल देना है, एक कप डालना है। अगर आप छः रोटी का बना रहे हैं ना तो एक कप डालिएगा, अगर कम लगे तो थोड़ा सा आप और ऐड कर सकते हैं। अब हम अच्छी तरह इसे मिला लेंगे। तो एकदम आटे की तरह इसे सॉफ्ट कर लेना है हाथों से मिलाकर। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह हमारा जो है डो हो गया है। तो यहाँ पर हमारा डो जो है वो तैयार हो गया है। थोड़ा सा ऊपर से घी और डालेंगे हम। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा गीला लगे तो ऊपर से आप थोड़ा सा मिल्क पाउडर और डाल सकते हैं। तो दो चम्मच हम घी ऊपर से डालकर इसे हाथों में लगा लेंगे और इसका हम एक शेप देंगे। तो यहाँ पर हम कुछ balushahi का शेप दे रहे हैं कुछ इस तरह। आप अपने अनुसार गुलाब जामुन की तरह भी दे सकते हैं या फिर जैसे आपको मन करे। तो ऐसे ही करके हम सारे मिठाई को तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा balushahi की तरह भी एक मिठाई तैयार हो गया है। और इस मिठाई को फ्राई करने के लिए आपको घी का इस्तेमाल करना है। अगर नहीं है तो आप रिफाइन ऑयल में भी कर सकते हैं, लेकिन घी में अगर आप बनाएंगे तो इसमें ज़्यादा स्वाद आता है। तो यहाँ पर हमारा ढेर सारा मिठाई बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो हमारा घी जो है वो अच्छी तरह गर्म हो गया है और इसे ज़्यादा गर्म ना करें तो थोड़ा सा कम ही गर्म करें और इसे लो फ्लेम पर करके हम सारे मिठाई को इसमें डाल देंगे। अब हम पलट कर इसे हम सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। तो धीमी आंच पर ही इसे फ्राई करिएगा ताकि ये अंदर से अच्छी तरह पक जाए। और जब ये पकना शुरू होगा ना तो ये धीरे धीरे फूलना भी शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले से ये थोड़ा सा फूल गया है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। एक बात मैं आप लोग को और बताना चाहूँगी कि जब आप इसे धीमी आंच पर ऐसे फ्राई करेंगे ना तो ये थोड़ा सा साइड साइड में ऐसे फट जाता है, जैसे हम balushahi बनाते हैं ना सेम वैसे ही। और खाने में काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी भी लगता है। और जो मैंने पहले फ्राई किया था वो थोड़ा सा सॉफ्ट लगता है और दोनों एक ही जैसा लगता है खाने में स्वाद में। बाकी आपकी मर्ज़ी, जैसे मन करे वैसे आप फ्राई कर सकते हैं। अब हम इसे गर्मा गर्म चाशनी में इसे डाल देंगे। तो हमारा चाशनी गुनगुना था तो मैंने चाशनी की रेसिपी आपके साथ शेयर नहीं की, क्योंकि सिंपल था चाशनी। दो कप चीनी लीजिए, दो कप पानी लीजिए और चाशनी बना दीजिए। चिपचिपी चाशनी चाहिए यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए बीस मिनट इसे हमने फूलने के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और अपने मनपसंद के अनुसार आप इसे सजा सकते हैं। कुछ इस तरह हमारा मिठाई बनकर तैयार हो गया है। मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, ये रसों से एकदम भर गया है, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। कोई देख कर यकीन ही नहीं कर सकता है कि आपने इसे बची हुई रोटियों से बनाया है। अक्सर हमारे घर में रोटी बच जाती है और उसे हम फेंक देते हैं, तो क्यों बर्बाद करना, इसका हम महंगी मिठाई भी बना सकते हैं। तो अगर आपको पसंद आया हो तो आप भी इसे घर पर बनाइए और अपने परिवार को खिलाइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।